रिया बा शांदा नमा सोलो रिया बा शेखे रिया बा सोरिया नमा सोंदो नोलो रिया नमा सिंदे में शेखा रिया बा ला रिया बा। धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह, धन्यवाद मेरे सर्वशक्तिमान प्यारे जिंदा परमेश्वर, धन्यवाद सेनाओं के यहोवा यरी पिता परमेश्वर आपका धन्यवाद पिता परमेश्वर, खुदावंद आपका धन्यवाद, यीशु नासरी आपका धन्यवाद, पवित्र आत्मा जी आपका धन्यवाद। Thank you Lord Jesus, thank you Father, thank you Holy Spirit, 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 Holy Spirit. रिया बा शंदा नमा सोलो रिया नमा सोंदो नोलो रिखे शिखारिया बाला रिया बा शिबारिया बा सोंदो नोलो रिया नमा सोंदो नो को शो खोरिया ला रिबे। Thank you Father, thank you Lord Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. धन्यवाद यीशु मसीह, धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह, धन्यवाद, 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 धन्यवाद। ओ पिता परमेश्वर, मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। पवित्र आत्मा इसी जगह पर पिता परमेश्वर पूरी लाइव स्ट्रीम परमेश्वर मदद और सहायता कर पिता परमेश्वर, जो सुने पिता परमेश्वर खुदा वंदा तेरा अभिषेक उन पर ठहरे मेरे सामर्थ्य पिता। खुदा वंदा मेरी मदद कर, सहायता कर पवित्र आत्मा जी। Holy Spirit, Holy Spirit, welcome Lord Jesus, hallelujah, thank you Lord Jesus. ओरिया बा शांदा नमा लोरिया नमा शेखेरिया बा सिंदन मेरे बा शेखेरे मेरे। Thank you Lord Jesus, thank you Father, thank you Lord Father, thank you Lord Jesus, thank you Lord Jesus, hallelujah, hallelujah. मैं फिर से परमेश्वर कि उसने मुझे फिर से मौका दिया कि मैं उस परमेश्वर का कलाम आपके तक पहुंचा। बदलता है और दिन पर दिन जब हम उसके वचन को सुनते हैं और मानते हैं, उस पर चलते हैं, तो कभी बदलता है हमारी। परमेश्वर अपने वचन के द्वारा हमें वो बनाता है जब वो हम सोच भी नहीं सकते। और आज का कलाम भी और आज का वचन भी मैं विश्वास करती हूँ आपके दिल को, आपके जीवन को बदलेगा, क्योंकि परमेश्वर कहता है कि जो मुझसे प्यार करता है, जो मुझसे प्रेम करता है, वो मेरे वचनों को मानेगा और उन पर चलेगा। हालेलुया। तैयार कीजिए, अपने हाथों को उठाइए और परमेश्वर का धन्यवाद कीजिए। थैंक यू लॉर्ड जीसस। आइए धन्यवाद करें परमेश्वर का। अपने हाथों को उठा लीजिए और परमेश्वर का धन्यवाद करें, क्योंकि वो आज हमें बदलने जा रहा है, वो हमारी लाइफ को बदलने जा रहा है, वो हमें बदलने जा रहा है और अपने मुख का प्रकाश आज हम पर चमकाने वाला है। हालेलुया। रियाबा संदना वाला रियाबा। अपने मनों को तैयार कीजिए और जो कुछ भी उसने आपको दिया, जो कुछ भी आज तक आप उसने आपके लिए किया, जो आपको प्यार दिया, उसने के लिए परमेश्वर का धन्यवाद किए कीजिए, परमेश्वर का धन्यवाद कीजिए। कोई भी जब आपके साथ ना था, वो परमेश्वर आपके साथ खड़ा हुआ, उसका धन्यवाद कीजिए। उस परमेश्वर का धन्यवाद कीजिए जो जीवितों का जीवित परमेश्वर, महान और जिंदा परमेश्वर है, उस पवित्र आत्मा का धन्यवाद कीजिए जो हर वक्त आपकी अगुवाई करता है कि आपको क्या करना है, किस रास्ते पर जाना और क्या नहीं करना और क्या आपको करना है। और पिता परमेश्वर का जो हर वक्त आपकी अगुवाई करता है, जो आपको इतना प्यार देता है, उसका धन्यवाद कीजिए। उस प्यार के लिए धन्यवाद कीजिए। वो प्यार था कि उसने अपने इकलौते बेटे को हमारे लिए कुर्बान कर दिया ताकि हम एक अपनी जिंदगी पाएं, हम परमेश्वर के साथ मिल सके। उसका धन्यवाद कीजिए। Hallelujah. Thank you Lord Jesus, thank you Father, thank you Lord Jesus. आज के दिन के लिए, आज के समय के लिए पिता आपका धन्यवाद करते हैं। आप महिमा के योग्य, आदर के योग्य, स्तुति के योग्य है मेरे सामर्थ्य पिता परमेश्वर। इस धरती आकाश पिता पर कोई भी ऐसा परमेश्वर नहीं है जो पिता परमेश्वर जो हमसे इतना प्यार करता हो, जिसने अपने इकलौते बेटे को कुर्बान किया हो। पिता आप ही हैं एक जीवा-, जीवित परमेश्वर जिसने हमारी खातिर हमें पिता परमेश्वर इतना प्यार किया कि अपने इकलौते बेटे को कुर्बान कर दिया। मेरे प्रभु यीशु मसीह जो इस धरती पर आया, जिसने पिता परमेश्वर आपकी आज्ञा को माना मेरे सामर्थ्य पिता परमेश्वर, और वो कुर्बान हो गया मेरे सामर्थ्य पिता। मेरे सामर्थ्य पिता जिसने पिता परमेश्वर हमें आपसे मिलाने के लिए कोड़े खा लिए और जिसने पिता परमेश्वर कांटों का ताज पहन लिया मेरे पिता, जिसने अपने खून का एक कतरा कतरा बहा दिया। आप पिता परमेश्वर हम धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह उस समय के लिए आपका धन्यवाद करते हैं। हालेलुया। धन्यवाद कीजिए आज परमेश्वर का धन्यवाद कीजिए, इस सुंदर समय के लिए परमेश्वर का धन्यवाद कीजिए, क्योंकि वो महान क्या ही समय है जब उसके कलाम को सुना जाता है और पढ़ा जा, जाता है। उसका धन्यवाद कीजिए, क्योंकि बाइबल में लिखा है जहाँ दो या तीन और आज तो हम ज्यादा हैं। परमेश्वर का धन्यवाद कीजिए। और यीशु मसीह आज इस जगह पर मौजूद है, इस जगह पर मौजूद है, उसका पवित्र आत्मा, उसके दूत इस जगह पर मौजूद है, उसके एंजल इस जगह पर मौजूद है। पुकारिए आज पवित्र आत्मा को, आपको टच करे, आपको छुए और आपकी जिंदगी बदले। पुकारिए आज पवित्र आत्मा की, जब मैं इस वचन को सुनूं तब मेरे मन को बदल देना पवित्र आत्मा, मुझे मेरी मदद करना, मैं यीशु में, मैं खुदा में बढ़ सकूं, जब वो बादलों में आए तो मैं उठाया जा सकूं, मैं एक अच्छी दुल्हन बन पाऊं। पवित्र आत्मा की सहायता और मदद को मांगी, उस अपने जीवन में पवित्र आत्मा को मांगिए। पवित्र आत्मा आज मुझे अपने अभिषेक से भर देना, पवित्र आत्मा आज मेरे जीवन को छू लेना, पवित्र आत्मा मांगिए उसके प्रकाश को, उसके तेज को मांगिए अपने जीवन पर। खुदा का धन्यवाद कीजिए, पवित्र आत्मा की सहभागिता को मांगिए। हालेलुया। रियाबा सोंदो लोरिया नामा सोंदो नो कोरिया लारियाबा।
Thank you Father, thank you Lord Jesus, hallelujah, hallelujah. Thank you Lord Jesus, hallelujah. रियाबा शांदा नमा सोकोलो रियाबा। धन्यवाद करते प्रभु यीशु मसीह आज के वचन के लिए, आज के दिन के लिए, जो वचन आज पढ़ा जाए पिता परमेश्वर, और जो तेरे लोग सुने, तेरे बेटे और तेरे बेटियाँ सुने मेरे सामर्थ्य पिता, उनकी जिंदगी बदलने पाए यीशु मसीह तेरे नाम से, उनकी लाइफ चेंज होने पाए यीशु मसीह के नाम से, वो बदल जाए यीशु मसीह के नाम से, वो सामर्थ्य अभिषेक से भर जाए, जो चंगे नहीं है वो चंगे हो जाए यीशु मसीह के नाम से, क्योंकि तेरा वचन बताता है कि तेरा वचन जिंदा करता है पिता परमेश्वर। खुदा बंदा तेरा वचन हमें जिंदा करता है पिता परमेश्वर। हालेलुया। रियाबा सोंदोलो रिया नमा सोंदोनो को रियाबा। तू तो पिता परमेश्वर खुदा बंदा 2020 से पहले पिता परमेश्वर जब तू इस धरती पर आया, लंगड़े चले पिता परमेश्वर, अंधों ने आँखें दी है पिता परमेश्वर, अंधों ने पिता परमेश्वर, पिता परमेश्वर खुदा बंदा जो उन्होंने पिता जो अंधे थे उन्होंने आँखें पाई मेरे सामर्थ्य पिता परमेश्वर। आज वही समय है मेरे पिता परमेश्वर जब पिता परमेश्वर आप इन लोगों को छुएँगे और ये लोग चंगे हो जाएँगे मेरे सामर्थ्य, मेरे जिंदा परमेश्वर खुदा। आज यही समय है मेरे सामर्थ्य पिता परमेश्वर। और ये पिता परमेश्वर आप उन्हें पुकारे, ये जो मुझे सुन रहे हैं पिता परमेश्वर को आज पुकारे, यहोवा को पुकारे कि आज मुझे छू और मेरी जिंदगी को छू, मेरी जिंदगी को अपने अभिषेक और अपनी सामर्थ से भर दे, ताकि जब मेरा खुदा आए, जब मेरा यीशु आए, क्योंकि ये अंत का समय है, ये समय है पिता को पुकारने का, ये समय है उसमें बढ़ने का, क्योंकि समय बहुत कम है। जब खुदा आएगा और अपनी दुल्हनों को ले जाएगा, ये समय है, पुकारिए उसको, उसमें बने रहने का यही समय है। मैं खुदा तेरा धन्यवाद करती हूँ। पवित्र आत्मा मदद करना और सहायता करना, जो लोग तेरे वचन को सुने पिता उन्हें उनके हर एक क्वेश्चन का आंसर देना पिता परमेश्वर, उनके उनके प्रश्न का उत्तर देना मेरे पिता पिता परमेश्वर, जिनके जवाब नहीं आए पिता आज उन्हें जवाब देना मेरे खुदा बंदा। प्रभु यीशु मसीह मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। हर एक पवित्र आत्मा हर एक जन को छू लीजिए आज, उनके घराने उनकी फैमिली को छू लीजिए आज प्रभु यीशु मसीह। और मेरे प्यारे जिंदा परमेश्वर खुदा बंदा यीशु मसीह हर एक जन को पिता परमेश्वर जिस जो इस वचन को सुने और जो बात में भी सुने पिता उन्हें तेरे ब्लड में कवर करती हूँ मेरे प्रभु यीशु मसीह। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ, मेरी मदद और सहायता करना खुदा बंदा, क्योंकि तेरे बिना मैं कुछ नहीं हूँ पिता परमेश्वर। आज मैं नहीं बल्कि तेरा पवित्र आत्मा मेरे अंदर से बात करे प्रभु यीशु मसीह। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ खुदा बंदा पिता परमेश्वर। मैं विश्वास करती हूँ मेरी इस प्रार्थना को आपने सुना और कबूल किया। ये प्रार्थना पिता परमेश्वर मैं आपके प्यारे बेटे यीशु मसीह के सामर्थ्य और जिंदा बड़े नाम से और पवित्र आत्मा के सहभागिता के साथ मांग लेती हूँ। आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया।
आइए परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं क्योंकि वो एक जीवित परमेश्वर है, वो महान और जिंदा परमेश्वर, मालिक खालिक जिसने हमें बनाया, जो इस धरती का पिता परमेश्वर, जो आपका पिता, उसका धन्यवाद कीजिए क्योंकि वो आज आपको अपने अभिषेक से भरने जा रहा है, क्योंकि वो आज आपको अपने वो कलाम से भरने जा रहा है। जब आप जब आप बीमारी में, वो आपकी बीमारी जाएगी यीशु मसीह के नाम से। आज परमेश्वर को पुकारे क्योंकि वो जिंदा परमेश्वर खुदाबंद कहता है कि मांग मैं तुझे दूँगा, क्योंकि बाइबल कहती है मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढोगे तुम पाओगे, खटखटाओगे तुम्हारे लिए खोला जाएगा। आज परमेश्वर के उस दरवाजे को खटखटाइए क्योंकि वो आज तैयार है आपको देने के लिए। मांगिए उस परमेश्वर से उस अभिषेक को, क्योंकि ये समय है अभिषेक में रहने का, ये समय है क्योंकि बहुत समय, वो समय आने वाला है कि जब शैतान आएगा चुरा के ले जाएगा। और वो क्या चुराएगा? आज का टॉपिक है कि आने वाले समय में शैतान सबसे ज्यादा क्या चुराएगा। मेरे अजीजों, शैतान क्या आता है? शैतान हमेशा चोर चोरी करने के लिए, घात करने के लिए और हमेशा नष्ट करने के लिए आता है। और बहुत सारे लोग हैं जिन्हें पता भी नहीं चलता कि वो आपके अंदर से क्या चुरा के ले ले गया। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि उनको पता भी नहीं चलता कि उनके जीवन में कौन सी घटी हो चुकी है, कौन सा वो चीज जो उनके अंदर थी वो जा चुकी है। बहुत सारे लोगों को पता नहीं चलता। पर मैं आज को आप आपको बताना चाहती हूँ कि अपने जो स्पिरिट है, जो आपकी स्पिरिट है, जो आपकी आत्मा है, हर वक्त परमेश्वर के अभिषेक में आपको उसको भरना है, ताकि जब भी शैतान आप पर अटैक करे, चाहे वो किसी भी सिचुएशन का क्यों ना, चाहे फ्रस्ट्रेशन का हो, चाहे कोई भी चीज़ का क्यों ना हो, आप उससे लड़ सके। क्योंकि बाइबल ऐसे कहती है कि अपने हथियारों को बाँध लीजिए। क्योंकि जब आप, एक एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ, क्योंकि जब आप किसी युद्ध में जाएँगे, तो जब आप युद्ध में जाएँगे तो आप हथियारों के बिना तो जा नहीं सकते। हालेलुया। अगर आप हथियारों के बिना युद्ध में जाएँगे तो आप नष्ट हो जाएँगे, आप खत्म हो जाएँगे, वो वो आप पर वार करेगा और आप गिर जाएँगे, मर जाएँगे, क्योंकि हथियार आपके पास नहीं है, आपने हथियार अपने नहीं लिए। और वो हथियार कौन सा है आज? आज वो हथियार वचन का है। हालेलुया। वो हथियार जो आप आज यूज नहीं कर पाते, आप वो हथियार यूज नहीं करते। अगर बीमारी है तो हथियार आपका कौन सा है कि यीशु मसीह तेरे कोड़े खाने से हम चंगे हो चुके हैं, ये आपका आज हथियार है। और आज हथियार हम कोई कुछ यूज नहीं करते, कोई भी हथियार हम यूज नहीं करते। हम सिर्फ दूसरों से बात करने में बिजी हैं, दूसरों को अपनी बीमारी बताने में बिजी हैं, जबकि परमेश्वर ने बोल दिया कि तेरे कोड़े, मेरे कोड़े खाने से तुम चंगे हो चुके हो। तो ये वचन को क्लेम किसने करना है? ये वचन को क्लेम आपने करना है कि उसके कोड़े खाने से आप चंगे हो चुके हैं। और आज का मेन टॉपिक में आती हूँ कि आने वाले समय में शैतान सबसे ज्यादा क्या चुराएगा। शैतान क्या आता है? क्योंकि शैतान परमेश्वर की हजूरी को आपसे चुराएगा।
परमेश्वर के संबंध को आपसे चुराएगा कि आपका और जो परमेश्वर का संबंध है वो खत्म करेगा उसको। वो संबंध कैसे बनता है? एक प्रेयर लाइफ से कि आप जब पर-, परमेश्वर के पास जाते हैं, घुटने टेकते हैं, परमेश्वर से बात करते हैं, और वो संबंध वो खराब करने के लिए आता है। शैतान हमेशा वो चीज पर अटैक करेगा कि ये बंदा प्रार्थना ना कर पाए, ये बंदा, ये बेटी प्रार्थना ना कर पाए और ये परमेश्वर के नजदीक ना जा पाए। ये सबसे बड़ी बात है जो, जो अब होगा, जो क्या चुराएगा सबसे ज्यादा, वो परमेश्वर की हजूरी को चुराएगा। और वो हजूरी जब चुराएगा वो चीजें बिगड़नी शुरू हो जाएँगी। और जब आप उसके बारे से बाहर आ जाएँगे, जब वो चीज से आप बाहर आ जाएँगे, तब शैतान आप पर वार करेगा और आप कुछ नहीं कर पाएँगे। क्योंकि एक समय है परमेश्वर में बढ़ने का, और ये समय है आज, क्योंकि जब आप परमेश्वर की हजूरी में जाते हो, परमेश्वर के उस यीशु के लहू को अपने बॉडी पर क्लेम करते हो, परमेश्वर के पास जाते हो, उसकी वो जो आग से भरते हो, तो कोई भी ऐसी चीज आपको छू नहीं पाती, कोई भी शैतान का अटैक आपको छू नहीं पाएगा। हालेलुया। क्योंकि ये सबसे बड़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि परमेश्वर की हजूरी हम में, हम में होनी बहुत जरूरी है। क्योंकि जब कोई भी सिचुएशन क्यों ना हो, कोई हमारे साथ नहीं रहता, बल्कि एक सिर्फ यीशु मसीह है जो हमारे साथ हमेशा रहता है। कि यीशु मसीह, अगर कोई आपका बहन है, कोई भाई है, वो आपके साथ नहीं है, आपको किसी भी टाइम उसकी जरूरत है, पर उस वक्त वो नहीं है, सिर्फ एक परमेश्वर की हजूरी है, तब वो आपके साथ होगी। और आज हम वो परमेश्वर की हजूरी को खराब कर रहे हैं, वो संबंध को खराब कर रहे हैं। मेरे अजीजों, हमने वो संबंध को खराब नहीं होने देना। शैतान कहाँ पे वार करेगा? वो परमेश्वर और आपके बीच के संबंध को खराब करेगा। और मेरे अजीजों, आज आप यही चीज पर फोकस करिए कि परमेश्वर और आपका संबंध खराब नहीं होना चाहिए। हालेलुया। और परमेश्वर का संबंध हमेशा एक विश्वास पर बनता है कि आज हमारा विश्वास कहाँ पे है कि यीशु मसीह आएगा, क्योंकि सभी बोलते हैं कि बाइबल ये बोलती है, प्रकाशित वाक्य तक ये लिखा हुआ है कि यीशु मसीह आएगा और अपनी दुल्हनों को ले जाएगा। ये समय सारे बोलते हैं दो या जब यीशु मसीह आया था उसके बाद उसके प्रेरितों ने बोला, जो उसके बारह प्रेरित थे, कि उन्होंने बोला मन फिराओ, बपतिस्मा लो, क्योंकि राज मार्ग यीशु मसीह सत्य और जीवन यीशु मसीह ही है। आप उसके पास आइए, अपने हर एक पाप से तौबा कीजिए, क्योंकि यीशु मसीह जल्द आने वाला है। तब से ये बात हो रही है कि यीशु मसीह आने वाला है। ये हमारा एक विश्वास है कि यीशु मसीह आएगा, हम बादलों पे उठाए जाएँगे। तब जब हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, वो हमारा एक संबंध और वो हमारा एक विश्वास बन जाता है कि हम विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह, यीशु मसीह हमारा एक उद्धार करता है, यीशु मसीह, यीशु मसीह हमें चंगा करने वाला है, और यीशु मसीह ही हमें वो वो मुकुट देगा जो जीवन का मुकुट है। वो यीशु मसीह ही हमें उस परमेश्वर के साथ जो हमारा संबंध खत्म हो चुका था, यीशु मसीह आया, उसने हमारे लिए कोड़े खाए, हमारे लिए मारा गया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। वो एक संबंध उसने जो कायम किया, वो जो उसने मर के मुर्दों में से तीसरे दिन जी उठने पर जो उसने हमें उस परमेश्वर से मिलाया, वो संबंध उसने कायम किया था। और आज शैतान वही संबंध को फिर से खत्म करना चाहता, वो चाहता है कि ये लोग कभी भी ना उस परमेश्वर के साथ मिल पाए। आज हम क्या मांगते हैं? चंगाई को मांगिए मत, क्योंकि जब एक लाइन बहुत अच्छी है कि जब वो खुदा हमारा तो सब हमारा, जब खुदा हमारा तो आशीष हमारी, जब वो खुदा बनाने वाला जिंदा परमेश्वर जो इस धरती आकाश का पिता है, जब वो हमारा हो गया तो चंगाई आशीषें जो आप मांगते हो, जो भी चीजें आप मांगते हो, सब हमारी हो जाएँगी। तो हमें, हम क्यों वो चीजें जो शारीरिक चीजें हैं, जो चंगाई हम मांगते हैं, तो आज आपको क्या मांगना है? सबसे ज्यादा परमेश्वर की अपने, अपने जीवन में परमेश्वर की हजूरी को मांगना है, अपने जीवन में परमेश्वर की अनॉइंटिंग को मांगना है, परमे-, अपने जीवन में परमेश्वर की सामर्थ को मांगना है। आज सिर्फ आप इस बात पर फोकस कर लीजिए कि मैंने परमेश्वर में बढ़ना है, मैंने उसकी सामर्थ में बढ़ना है, मैंने उसके अभिषेक में बढ़ना है, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मांगिए आज परमेश्वर से। आज ये समय है मेरे अजीजों, आज ये समय आपकी स्पिरिट को बनाने का, और ये समय आज परमेश्वर अपनी सामर्थ से भरेगा। क्योंकि मांगना किसको है आपने, क्योंकि जीभ से अंगीकार किसको करना है आपने। मैं, मैं तो बोल के चली जाऊँगी, पर आप अपनी लाइफ में फिर से व्यस्त हो जाएँगे। पर मैं आज मांग आपसे कहना चाहती हूँ, क्योंकि धन्य वे लोग जो परमेश्वर के बच्चों मानते उस पर चलते हैं। क्योंकि बाइबल में लिखा है, जब उसके चेले ने कहा था कि तेरे और तेरे भाई तुझसे मिलने आए, तो उन्होंने क्या कहा? धन्य वे ये लोग, यही मेरे माता और यही मेरे भाई और बहन है जो मेरे पिता के वचन को परमेश्वर की हजूरी को मांगिए कि परमेश्वर हो जाए अपनी हजूरी मुझसे अलग मत करना, परमेश्वर कुछ भी हो जाए अपनी सामर्थ को मुझसे अलग मत करना। जो मेरी आवाज को सुन रहे हैं आज मांगिए, अपने हाथ को उठाइए, क्योंकि ये समय है परमेश्वर की सामर्थ से भरने का, ये समय है परमेश्वर के अभिषेक से भरने का। आज ये मीटिंग हो रही है, आज आप ये सोचिए बदलने का समय है, मेरे बदलने का समय है। मेरे अजीजों, मांगिए परमेश्वर से, क्योंकि परमेश्वर आपसे बेहद प्यार करता है। आज जो मीटिंग थी, मुझे नहीं पता था ये आज होनी थी, मैं इसे बेखबर थी, मुझे नहीं पता था, पर एकदम से ये मैसेज हुआ, क्योंकि मैं विश्वास करती हूँ कि प-, पिता ने मेरी तरफ से आपको एक मैसेज देना है कि परमेश्वर की हजूरी और परमेश्वर की सामर्थ को मांगने का आज समय है। बहुत हो गया चंगियाई, बहुत हो गया परमेश्वर से कहने का हमें गंग-, बंगला दे, गाड़ी दे, हमें ये दे, हमें वो दे, हमें ये चाहिए, हमें पैसा चाहिए। आज कुछ भी मत, मत मांगिए। जितनी देर आप एक घंटा बैठे हुए हैं तो मांग लीजिए परमेश्वर की सामर्थ को, क्योंकि आज बोलने वाली मैं नहीं बल्कि वो पवित्र आत्मा, वो खुदा का, वो खुदा की हजूरी है जो पवित्र आत्मा से बार बार बोल रहा है कि अगर उसकी आवाज को सुनो तो अपने मन को कठोर मत करो। आज परमेश्वर की सामर्थ्य इस जगह पर मौजूद है मेरे अजीजों। आज परमेश्वर की वो अनॉइंटिंग इस जगह पर मौजूद है। जितने भी मेरी आवाज के इन्फ्लुएंस के नीचे हैं, आज मांग लीजिए परमेश्वर की सामर्थ्य को, क्योंकि शैतान हमेशा परमेश्वर के संबंध को आपके जीवन से खराब करने आता है। वो शैतान जो कुछ भी नहीं है, आपने उसको बहुत कुछ बना लिया है, वो कुछ भी नहीं है, वो मरा हुआ है, वो कुछ नहीं कर, कर सकता, क्योंकि यीशु मसीह ने अपने जान को देकर और तीसरे दिन जिंदा होके उसको हरा दिया था। वो हारा हुआ है, झूठा है, वो कुछ भी नहीं कर सकता। आज हमारी बीमारी नहीं जाती, आज हमारा, हम कहते हैं कि आज हम कर्जे में डूबे हुए हैं, ये किसकी वजह से? ये हमारी वजह से, क्योंकि हमने शैतान को आज बड़ा कर दिया और परमेश्वर को छोटा कर दिया है। मेरे अजीजों, आज परमेश्वर की अगर सामर्थ, क्योंकि बाइबल कहती है अभिषेक के कारण तुम्हारा हर जुआ तोड़ दिया जाएगा। अगर आप गरीब है तो गरीबी, गरीबी के बंधन टूट जाएँगे, आप बीमारी है, बीमारी के बंधन टूट जाएँगे, पर वो अभिषेक को लेना मेरे अजीजों बहुत जरूरी है, क्योंकि वो अभिषेक वो हमारे जुए को तोड़ता है। पर आज हमारे अंदर वो अभिषेक नहीं है, वो हमारे अंदर वो परमेश्वर की सामर्थ नहीं है। आज परमेश्वर की सामर्थ को मांगिए, क्योंकि वो हमारे, हमारी लाइफ में होनी बहुत जरूरी है। एक और बात कि परमेश्वर से ज्यादा किसको समय देते हो आप? परमेश्वर से ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन है? हमेशा आपकी लाइफ में परमेश्वर से ज्यादा कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि बाइबल ऐसा बताती है जिसको आपने परमेश्वर से ज्यादा ध्यान दिया, आप, आपकी लाइफ में तब भी गड़बड़ी शुरू हो जाएगी। इसके लिए आपको परमेश्वर को सब पहला स्थान देना है, क्योंकि परमेश्वर अगर आपकी लाइफ में पहला स्थान है तो वो अभिषेक, वो सामर्थ आपकी लाइफ में बनी रहेगी। वो चीजें जो आप मांगते हो आपके पीछे पीछे, क्योंकि बाइबल ऐसे कहती है कि उसके धर्म और राज्य की खोज कर दुनिया की सारी वस्तुएँ तुझे पीछे पड़कर मिलेंगी। तो आज हमें परमेश्वर के सबसे ज्यादा, आज हमें परमेश्वर के अभिषेक, उसकी सामर्थ को मांगना है। तो आज ये समय है परमेश्वर के अभिषेक को मांगने का, क्योंकि शैतान इसको चोरी करने आता है। और हम लोग सोचते हैं कि शैतान, शैतान ने हम पर अटैक किया, हम बीमारी में पड़ गए, शैतान ने हम पर वो अटैक किया, हम ये चीज में चले गए, शैतान ने हम पर, हम शैतान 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 करते रहते हैं, वो बड़ा होता जाता है, वो ताकतवर होता जाता है। जबकि हमारा बनाने वाला, वो बनाने वाला, वो जिंदा खुदा जिसने अपने हमारे हाथों से बनाया, जिसने हमारे अंदर वो सांस फूंकी, वो बड़ा है। तो आज हम बड़ा किसको कर रहे हैं?
शैतान को बड़ा मत कीजिए, परमेश्वर के अभिषेक को बड़ा कीजिए, क्योंकि वो बड़ा है, परमेश्वर का अभिषेक बड़ा है, उसकी सामर्थ बड़ी है। हालेलुया। तो आज हमें क्या करना है? परमेश्वर के सामर्थ, परमेश्वर के अभिषेक को मांगना है, क्योंकि बाइबल ऐसा बताती है, एक सिर्फ लाइन को, परमेश्वर के एक वचन को आप ध्यान कर लीजिए कि अभिषेक के कारण तुम्हारा जुआ तोड़ दिया जाएगा, अभिषेक के कारण तुम्हारी बीमारी खत्म हो जाएगी, अभिषेक के कारण ही, अभिषेक के कारण जो गरीबी है वो खत्म हो जाएगी। अभिषेक है, अभिषेक के कारण वहां पे परमेश्वर वो ज्यों का त्यों करने की सामर्थ कर देता है। क्योंकि जब परमेश्वर हमारी लाइफ में आता है, जब परमेश्वर को हम पुकारते हैं, उसकी सामर्थ को हम मांगते हैं, तो परमेश्वर हमें वो चीजें देता है। क्योंकि सुलेमान ने जब परमेश्वर, सुलेमान ने क्या मांगा? सुलेमान ने एक सपना देखा। जब परमेश्वर ने उसको राजा बनाया तो उसने क्या देखा? सपना आया कि हे सुलेमान, तुम मांग, तुम मुझसे क्या मांगता? क्योंकि जब वो खुश था सुलेमान से, क्योंकि वो उसकी आज्ञाओं के अंदर था, सुलेमान से वो खुश था। और क्या किया उसने? सुलेमान से कहा कि सुलेमान मांग, तुझे क्या मांगता है? पर उसने क्या बोला कि सु-, अ, परमेश्वर मेरे पास तो, उसने सब कुछ परमेश्वर ने उसको दे दिया। वो क्या, उसने क्या मांगा? मुझे गाड़ी, बंगला, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। नहीं, उसने परमेश्वर से बुद्धि को मांगा कि परमेश्वर इस राज्य, बस बड़े राज्य को चलाने के लिए मुझे तेरी बुद्धि की जरूरत है, क्योंकि मुझे बुद्धि की घटी है, मुझे बुद्धि चाहिए। अगर तू मुझे बुद्धि देगा मैं सब कुछ कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे वो स्वर्गीय बुद्धि चाहिए। तो उसके बाद ना राजा था ना राजा हुआ, उसके बाद उस-, उतनी बुद्धि उसको परमेश्वर ने दी। उसने परमेश्वर ने कहा तू बुद्धि मांगता है, मैं तुझे राज पास सब कुछ देता हूं। उसने बुद्धि को मांगा। तो आज हम क्या मांगते हैं? जब हमें मौका मिले हम प्रार्थना में जाके दो सेकंड के लिए बैठे, परमेश्वर हमें मेरी, मेरी बीमारी को चंगा कर, परमेश्वर मुझे घर चाहिए, मुझे घर दे, मुझे किराए का घर है, मुझे अपना घर दे। ये चीजें जरूरी हैं, परमेश्वर देता है, वो देने वाला, क्योंकि वो दया करने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। वो दया करने वाला परमेश्वर, वो करुणा करने वाला परमेश्वर है। पर आज सबसे ज्यादा अगर जो सुलेमान उस बुद्धि को मांगा, तो परमेश्वर से आज आपने वो आप अभिषेक को मांगना है। मैं विश्वास करती हूँ कि जब आप अपने हाथों को उठाएंगे, जहां कहीं भी आप बैठे हैं, खड़े हैं, कुछ भी कर रहे हैं, चल रहे हैं, फिर रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं, आप चल रहे हैं, फिर रहे हैं, कुछ भी क्यों ना कर रहे हो, आप, आप अपने दाएं हाथ को उठाएं और परमेश्वर से मांगे कि खुदा मुझे तेरा अभिषेक चाहिए, मुझे तेरी सामर्थ चाहिए। मैं विश्वास करती हूँ जो मेरी आवाज को सुन रहा है, इसी वक्त परमेश्वर की आग आप पर आ रही है, इसी वक्त परमेश्वर का अनुग्रह आप पर आ रहा है। आप रिसीव करिए इस अनॉइंटिंग को, खुदा का हाथ आप पर आ रहा है। अगर आप ले सकते हैं इस रिसी-, इस अभिषेक को ले सकते तो आज ले लीजिए। परमेश्वर का अभिषेक आप पर आ रहा है, परमेश्वर का सामर्थ, परमेश्वर की सामर्थ आपको टच कर रही है, परमेश्वर की फायर आपको टच करेगी। इसी वक्त परमेश्वर के अभिषेक से भर जाइए, परमेश्वर की उस सामर्थ से भर द-, भर जाइए जिसके अभिषेक से हर जुआ तोड़ दिया जाता है। आज वो आपको बढ़ाना चाहता है, आज वो आपकी सामर्थ से भरना चाहता है।
क्योंकि मेरे अजीजों, सबसे बड़ी बात है कि वो हमारे विश्वास को घायल करने आएगा। शैतान सबसे ज्यादा हमारे विश्वास को घायल करने आता है। जब कभी, जब हम परमेश्वर के अभिषेक में भरे होंगे, उस विश्वास में दृढ़ होंगे, तो चाहे कुछ भी सिचुएशन क्यों ना हो जाए, चाहे हम परमेश्वर पर अटल विश्वास, दृढ़ विश्वास करते हैं, परमेश्वर पर विश्वास करते हैं, तो चाहे कुछ भी क्यों ना हो, उसका अभिषेक हमें घेरे रहता है, उसका लहू हमें घेरे रहता है। चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, अगर उसके लहू का बाड़ा हमारी तरफ है, हमारे ऊपर है, हमारे इर्द गिर्द है, हमारे घराने के इर्द गिर्द है, तो कुछ भी शैतान सिचुएशन करने की कोशिश क्यों ना करे, आप जीत जाएँगे, क्योंकि उसका अभिषेक आप पर है, क्योंकि उसकी सामर्थ आप पर है। वो लड़ाई तो ल-, वो लड़ाई आप नहीं लड़ोगे, वो लड़ाई वो यहोवा लड़ेगा, क्योंकि बाइबल कहती है तू मत लड़, मैं तेरी लड़ाई को लड़ूँगा। पर आज हम अपने मुँह से लड़ाइयाँ लड़ते हैं। पर आज आप कुछ मत करें, सिर्फ परमेश्वर के अभिषेक को मांगे। अगर आपकी लाइफ में कुछ ऐसी सिचुएशन है तो डरिए मत, वो परमेश्वर आपकी लड़ाई को लड़ेगा। वो परमेश्वर आपकी, वो परमेश्वर जो सामर्थ्य देने वाला परमेश्वर, जो आपको उसने पवित्र आत्मा से भरा। क्यों? जब आप मांगते परमेश्वर से, परमेश्वर मुझे अपने अभिषेक अपनी सामर्थ्य से भर के, वो आपको भरता नहीं है। जब परमेश्वर से आपकी कुछ भी मांगते कि परमेश्वर मुझे तेरी जरूरत है, तो वो भागा चला नहीं आता, वो भागा चला आता है। वो आप भी जानते हैं वो भागा चला आता है। आपकी स्पिरिट आपको जवाब देगी आज, क्योंकि वो सामर्थ्य और जिंदा परमेश्वर, बात करने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। क्योंकि वो, वो, वो शैतान जानता है कि अगर ये लोग, ये लोग मेरे में बढ़ गए, ये लोग सामर्थ्य हो गए, तो मेरा, मेरा कुछ भी नहीं बचेगा। वो आपको बढ़ने से, परमेश्वर में बढ़ने से रोकता है। वो आपके जो, जो आज टाइम है परमेश्वर में बढ़ने का, क्योंकि वो समय आएगा जब आने वाला आएगा, अपने दुल्हनों को ले जाएगा। वो चीजें जो आज आपको मिलनी है, जो आज आपको मिलना है, वो कल नहीं होगा। जो आज परमेश्वर ने आपको सामर्थ्य देनी है, वो कल नहीं होगी। इसलिए परमेश्वर कहता है कि अपने समय को कीमती जान और मुझसे मेरे अभिषेक को मांग, मैं तुझे अपने अभिषेक अपनी सामर्थ से भरूँगा। और आज पर, आज हम क्या करते हैं, वो आपके टाइम को वेस्ट करता है। हालेलुया। वो टाइम जो परमेश्वर में बढ़ने का, वो टाइम जो परमेश्वर की सामर्थ में बढ़ने का है, वो आपको किसी भी ऐसी चीज में उलझा देता है। वो आपको किसी भी ऐसी चीज में उलझाएगा कि आप सारा टाइम उस चीज में चला जाएगा। और जब परमेश्वर ने आपसे बात करनी होगी, वो परमेश्वर का-, कहेगा कि मैंने तो तुझे बोला था मुझसे बात कर, पर तू आया नहीं, तू किसी और चीज में व्यस्त था। मैंने तुझे अपने, मैंने तुझे अपनी सामर्थ में भरना था, मैंने तेरे अभिष-, मैंने तेरा अभिषेक करना था, मैंने वो जो तेरी प्रॉब्लम थी, मैंने तेरी प्रार्थना को सुना और तुझे उत्तर देना था। पर मैंने जब तुझे पुकारा कि ए मेरे बेटे और ए मेरी बेटी, तू प्रार्थना में बैठ, मैं तुझे उत्तर दे, उत्तर दूँगा, पर तू उस वक्त आया नहीं, तू किसी और चीज में व्यस्त था। आप जानिए, आप आज इस चीज को सोचिए कि आप आज किस चीज में व्यस्त हैं। आप क्या परमेश्वर के बारे में सोचते हैं कि परमेश्वर मैं तुझमें बढ़ना चाहता हूँ, मैं तेरे अभी, क्या आज आप परमेश्वर के अभिषेक को मांगते हैं?
बोलिए, आज अपने मन से बात कीजिए कि आज आप परमेश्वर के अभिषेक को मांगते हैं। क्या आप कहते कि परमेश्वर मैं तुझमें बढ़ना चाहता हूँ, चंगियाई को छोड़कर, बरकत को छोड़कर, क्योंकि अगर परमेश्वर आपका है तो सब कुछ आपका हो जाएगा। अगर प-, जिंदा परमेश्वर, बनाने वाला परमेश्वर अगर आपके पास है तो सब चीजें आपकी हो जाएंगी, आपको मांगने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। हालेलुया। वो चीजें सब कुछ आपको पीछे पड़कर मिलेंगी। बस आपको करना क्या, आपको एफर्ट करना है परमेश्वर में बढ़ने का। क्योंकि बाइबल ऐसा कहती है कि हम कभी ऐसी सिचुएशन में आ जाते हैं, हम कुड़कुड़ाते हैं कि कई बार हमारे ऐसे शत्रु होते हैं, कई बार हम किसी से घृणा करते हैं, परमेश्वर कहते हैं कि हर किसी को माफ कर, तेरी लड़ाई मैं लड़ूंगा। क्योंकि बाइबल ऐसा बताती है कि भजन संहिता सैंतीस उसकी सात आठ में लिखा है कि यहोवा के सामने चुपचाप रह और धीरज से उसकी प्रतीक्षा कर। पर आज हम प्रतीक्षा नहीं करते, पर आज हम अपनी लड़ाइयां अपने मुंह से लड़ते हैं। पर हमें अपनी लड़ाई अपने मुंह से नहीं लड़नी और परमेश्वर को मौका देना है। क्योंकि बाइबल ऐसा बताती है कि यहोवा के सामने चुपचाप रह, क्योंकि हम यहोवा से कुड़कुड़ा नहीं सकते, उसको ये नहीं कह सकते कि तूने ये किया, मैं तुझसे इतना मांग रहा हूं, मैं तुझसे कह रहा हूं, ये मुझे, ये मुझे सताने की कोशिश कर रहा है, ये मुझ पर वार करने की कोशिश कर रहा है। पर यहोवा आपसे कहना चाहता है कि वो बाइबल आपको बताती है, उसका कलाम आपको बताता है कि यहोवा के सामने चुपचाप रह और धीरे से उसकी प्रतीक्षा कर, उस मनुष्य के कारण ना कूट जिसके काम सफल होते हैं और वह बुरी युक्ति को निकालता है। हालेलुया। और आगे लिखा है, क्रोध से परे रह और जल जलाहट को छोड़ दे, मत कुड़, उससे बुराई ही निकलेगी। वो आपको क्या कह रहा है कि मत कुड़, मैं जानता हूं कि तेरे शत्रु क्या करना चाहते हैं, मैं जानता हूं वो तुझ पर वार कर रहे हैं, मैं जानता हूं वो तुझे निं-, तुझे निंदित कर रहे हैं, मैं जानता हूं वो तुझे देखना नहीं चाहते, वो तुझे इस धरती पर भी नहीं देखना चाहते, मैं जानता हूं वो तुझे मारना चाहते हैं, मैं जानता हूं वो ते-, पर तू चुपचाप रह, मैं यहोवा इस धरती को बनाने वाला, इस आकाश को बनाने वाला तेरे आगे खड़ा हूं, तू मत डर, मैं तेरे सामने अपनी आत्मिक आंखों को खोल, मैं तेरे आगे खड़ा हूं। वो कुछ नहीं कर पाएगा, वो कुछ नहीं कर पाएगा, क्योंकि तेरी लड़ाई करने के लिए मैं तैयार हूं, क्योंकि मैंने अपनी वो सेना, वो स्वर्गदूत वो तेरे लिए पहले से ही भेज दिए हुए हैं, पर तुझे दिख नहीं रहा, तूने अपनी आंखें बंद कर दिया, इसलिए तू बोलता है। यह वचन जो परमेश्वर का, परमेश्वर का जब कलाम है, जो बाइबल है, आपको दे दी गई है, पर इसको पढ़ना किसने, आपको पढ़ना है, और इस पर चलना किसने, आपको चलना है, और अंगीकार किसको करना है, ये अंगीकार आपको करना है मेरे अजीजों। पर आज हम किसी और बातों की ओर ध्यान देते हैं। आज जो वचन, वचन के द्वारा परमेश्वर आपसे बात कर रहा है, इस बात पर ध्यान दीजिए, इस लफ्ज पर, इस वर्ड्स पर ध्यान दीजिए कि परमेश्वर आपसे क्या बात कर रहा है। आज किसी की सिचुएशन कुछ और हो सकती है, आज किसी की सिचुएशन बीमारी हो सकती है, आज किसी की सिचुएशन घर हो सकता है, आज वो पहाड़ कुछ भी हो सकता है, क्योंकि बाइबल ऐसा कहती है अगर तू विश्वास करे और प्रतीति कर रहे फिर तुझे वो मिलेगा तू कभी सोच नहीं सकता। अगर तू, अगर तेरा विश्वास, बाइबल ये भी बताती है अगर तेरा विश्वास राई के दाने जितना भी है तो उस पहाड़ को कह समुद्र में जा पर तो वो तेरे लिए हो जाएगा। पर वो पहाड़ हटेगा कैसे? वो पहाड़ आपके विश्वास के द्वारा हटेगा। अगर आप विश्वास के द्वारा अंगीकार करोगे, आज वो पहाड़ आपकी कोई भी सिचुएशन, आपकी बीमारी, आपका घर कुछ भी क्यों ना हो, अगर आपके शत्रु हो कुछ भी ना, कुछ भी क्यों ना हो, पर आप प्रार्थना में जाइए और परमेश्वर को बोलिए कि यीशु मसीह तेरे नाम से यह पहाड़ हट जाए। सब कुछ तो यीशु मसीह के नाम से हुआ, यीशु मसीह के नाम से इतने सालों तक लंगड़े चले, यीशु मसीह के नाम से अंधे देखे, यीशु मसीह के नाम से सब कुछ हुआ। यीशु मसीह सब कुछ कर सकता है, पर आज आपने यीशु मसीह के द्वारा यीशु मसीह के लहू को क्लेम करना और बोलना है कि यीशु मसीह तेरे लहू के द्वारा ये पहाड़ हट जाए, ये बीमारी का पहाड़ हट जाए, तो वो पर, वो होगा। विश्वास करना है, क्योंकि विश्वास को वो चोरी, चोर क्या करने आता है? चोर आप चोरी, विश्वास की चोरी करने आता है। ये लोग भूल जाते हैं कि हमेशा शैतान चोर चोरी करने आएगा। चोर घर में क्या करने के लिए आता है? चोर हमेशा चोरी करने के लिए ही आएगा। वो आपके विश्वास की चोरी करने आएगा, वो आपका अभिषेक चोरी करने आएगा। अगर आपका विश्वास परमेश्वर से थोड़ा सा भी कम हो गया, वो आपकी वो अभिषेक, वो अभिषेक भी कम करेगा जो आपको परमेश्वर ने देना है। क्योंकि कई किसी वक्त ऐसा भी हो सकता है कि अगर कुछ भी नहीं हो रहा, परमेश्वर चुपचाप बैठा है, तो आपकी परख भी कर रहा है। वो चाहता है, वो चाहता है कि मैं इसको बढ़ाऊं, मैं इसको संवारूं, मैं इसको अपने काबिल बनाऊं। हालेलुया। इसलिए आपको, आपको परमेश्वर में बढ़ना है, उसकी सामर्थ पे बढ़ना है, क्योंकि उसका अभिषेक, मैं फिर से ये परमे-, वचन बोल रही कि उसके अभिषेक के द्वारा आपका हर एक जुआ तोड़ दिया जाएगा। उसका अभिषेक, पर अभिषेक मांगना कैसे है, ये भी एक तरीका है। अभिषेक कैसे मांगोगे आप? बाइबल तो ये बता दी अभिषेक के कारण तुम्हारा हर जुआ तोड़ दिया जाएगा, पर अभिषेक की बात हो गई, प्रार्थना की बात हो गई, विश्वास की बात हो गई, पर वो अभिषेक मांगना कैसे है, ये भी एक तरीका है। हम बड़े आराम से सुन रहे हैं कि वो चीजें सब कुछ हो जाएगा, हम धीरज भी धर लेंगे, पर वो धीरज धरेंगे कैसे, वो चीजें होंगी कैसे?
वो अभिषेक बढ़ेगा कैसे? जब हम परमेश्वर से अपने मन पूरे, अपने पूरे जीव के द्वारा हम परमेश्वर से प्रेम करेंगे। अगर हमारा लव, हमारा प्रेम यीशु मसीह के साथ हो गया, वो अभिषेक आपका हो जाएगा, वो सामर्थ आपकी हो जाएगी, क्योंकि वो आपसे भी उतना प्रेम करेगा जितना आप उससे प्रेम करेंगे। अगर आप एक कदम उठाओगे परमेश्वर के लिए, वो दस कदम आपकी ओर आएगा और कहेगा, ए मेरे बेटी, तू मेरा बेटा जिसके से मैं खुश हूँ। जिस तरह यीशु मसीह को उसने बोला कि ये मेरा प्रिय पुत्र है, आज मैं इससे प्रसन्न हूँ, वो आपसे बोलेगा, वो आपको बोलेगा, ये मेरा प्रिय पुत्र है, मैं, ये मेरी प्रिय बेटी है, मैं इससे प्रसन्न हूँ। पर आप वो अभिषेक लेना कैसे? वो अभिषेक प्रेम के द्वारा। अगर आपका प्रेम, अगर आपका विश्वास पूरा परमेश्वर की, परमेश्वर मसीह तू मुझे कुछ ना दे या ना दे, फिर भी तू मेरा प्यार है और प्यार रहेगा, मैं तुमसे प्रेम करता हूं। क्योंकि प्यार डिमांड नहीं करता, क्योंकि प्रेम डिमांड नहीं करता। अगर आप किसी से प्रेम करते हो तो वो डिमांड नहीं होगी, आप उसे दिल से प्रेम करेंगे, दिल से प्यार करेंगे, आप उसे कोई डिमांड नहीं करेंगे। इसी तरह आप जब परमेश्वर के साथ आपका दिल से वो प्रेम हो गया, वो दिल से उससे, उससे चाहत हो गई कि यीशु मसीह मेरा प्रेम है, यीशु मसीह को देखकर मैं खुश होती, यीशु मसीह के पास जाकर मैं खुश होती हूँ, तो वो, वो प्रेम आपको अभिषेक से भरेगा। उस वक्त आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। हालेलुया। उस वक्त आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी, क्योंकि वो जब प्रेम आपका परमेश्वर से हो गया, वो अभिषेक आप में बढ़ेगा और वो सामर्थ आप में बढ़ेगी। हर एक तरीके से परमेश्वर आपको जिस तरह यूसुफ को जेल में डाला, यीशु को जो बचपन में था गड्ढे में डाल दिया, फिर उसको बेचा गया, फिर उसको, फिर उसको जेल में डाल दिया, फिर उसको बाद में जब उसकी सारी परीक्षाएँ हो गई, फिर उसको परमेश्वर ने वो सामर्थ के द्वारा, अभिषेक के द्वारा जो नबी बना, जब नबी चुन ही लिया था बचपन से ही, तब उसको वो प्रधानमंत्री ठहराया गया, उस, उसकी लाइफ को ज्यों की त्यों कर दी। उसी तरह जब आप परमेश्वर के वो पहले, पहला स्टेप परमेश्वर का वो प्रेम में बढ़ेंगे, वो अभिषेक आप पर आएगा, वो परमेश्वर आपकी लाइफ को क्या से क्या कर देगा। हालेलुया। तो आज हमें किसमें बढ़ना है? पहले परमेश्वर से वो प्रेम कीजिए, आप विश्वास कीजिए कि यही मेरा परमेश्वर है, यही मेरा जिंदा परमेश्वर है, यही मेरा प्यार है। पर आज हमें कोई भी कुछ को बोलता है तो हम कुड़कुड़ाने लगते हैं। अगर हमारी बीमारी ठीक नहीं हो रही तो कोई हमें बोलेगा, अरे तू चर्च जाता था, तेरी बीमारी ठीक नहीं। बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं, आपका विश्वास कम हो जाएगा, आपका वहां से प्रेम भी कम हो जाएगा।
पर आपको मेरे अजीजों ऐसा नहीं करना, वो परमेश्वर के अभिषेक को खराब नहीं होने देना, क्योंकि शैतान हमेशा चोरी करने के लिए आएगा। वो किसी के द्वारा, आपके, आपके जो रिश्तेदार उनके द्वारा, आपके फ्रेंड्स के द्वारा, उनके मुँह के द्वारा बात करेगा। वो बोलेगा तेरी बीमारी तो चंगी हुई नहीं, तू क्यों चर्च जा रहा है। वो आपके, वो दिमाग में आपके घूमेगा कि ये क्या, मेरी बीमारी तो सच में ठीक नहीं हुई, मैं तो परमेश्वर से इतना प्रेम करता हूं। वो आपके दिमाग में नेगेटिव लेके आएगा, बल्कि आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है, हमेशा पॉजिटिव। क्योंकि जब परमेश्वर आएगा, क्योंकि हर किसी ने ये सत्य है कि हर किसी ने परमेश्वर के पास जाना है, हर किसी ने मरना है, क्योंकि इंसान मिट्टी है और मिट्टी में मिल जाएगा, ये सत्य है। और आज आप चंगियाई को ले रहे हो, आज आप परमेश्वर से बंगला, गाड़ी सब कुछ ले रहे हो, तो वहाँ पे क्या लेके जाओगे? क्योंकि परमेश्वर से आपने प्रेम तो किया नहीं, वो सामर्थ को तो मांगा नहीं, तो क्या आप लेके जाओगे? अगर परमेश्वर, अगर आपको चंगियाई नहीं मिल रही, कोई बात नहीं, आपको अपनी आत्मा में जागते रहना है, परमेश्वर के अभिषेक में भरते रहना है। आज यहाँ कुछ नहीं, पर स्वर्ग में आपके लिए जश्न मनाया जाएगा। स्वर्ग में आपके लिए वो दु-, जो द्वार वो खुला हुआ आपको दिखेगा, और जब आप उसमें एंट्री करोगे जो आपको मिलेगा वो आप सोच भी नहीं सकते। हालेलुया। तो आपने वो धन, वो आत्मिक धन कमाना है आज। पर आज हम, हम क्या कर रहे हैं, आज लोग क्या कर रहे हैं, आत्मिक धन नहीं कमा रहे। वो ये नहीं सोचते आज क्या आज परमेश्वर से आप कहोगे। एक एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ, आज परमेश्वर से आप कहोगे कि मेरा सिर दर्द हो रहा है, परमेश्वर मेरा सिर दर्द ठीक है, आप प्रार्थना करवाओगे आपका सिर दर्द ठीक हो जाएगा। क्या दोबारा आपका सिर दर्द नहीं होगा? होगा। पर आज अगर आज आप वो अभिषेक से भरे होंगे, वो सामर्थ से भरे, चाहे आप बीमारी में ही क्यों ना है, चाहे आप किसी भी परिस्थिति में क्यों ही ना क्यों ना हो, अगर आप परमेश्वर के अभिषेक, परमेश्वर की सामर्थ में भरे हैं, तो वहाँ अगर आप मर भी गए तो वहाँ पे आप वो सामर्थ डबल होगी। जो आपके मुख, मु-, आपके फेस पर जो परमेश्वर की तेज होगा, वो चमक होगी, वो यहाँ से भी ज्यादा होगी। क्योंकि आपने किस बात पर ध्यान दिया? परमेश्वर के वो आत्मिक धन पर ध्यान दिया कि मुझे अभिषेक पाना है, मुझे परमेश्वर के लिए तैयार होना है कि मैं रह ना जाऊँ, मुझे परमेश्वर के अभिषेक से भरना है, मुझे परमेश्वर की सामर्थ से भरना है, मुझे कुछ, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ परमेश्वर की हजूरी चाहिए अपने लाइफ में।
हालेलुया। मुझे सिर्फ परमेश्वर की अपनी लाइफ में हुजूरी चाहिए। चंगाई नहीं मिलती कोई बात नहीं, बरकत नहीं मिलती कोई बात नहीं, घर नहीं मिलता कोई बात नहीं, किराए पे है कोई बात नहीं, पर मुझे परमेश्वर की हुजूरी चाहिए कि खुदावंद मेरे से ऐसी कोई गलती ना हो जाए कि तेरी हुजूरी मेरे से अलग हो जाए, तू मुझसे अलग हो जाए, क्योंकि उसके बिना आप कुछ भी नहीं हो, उसकी सामर्थ के बिना आप कुछ भी नहीं हो, उसके अभिषेक के बिना आप कुछ भी नहीं हो। क्योंकि वो सामर्थ आपको बदलती है, वो सामर्थ आपको वो परमेश्वर के पास, वो परमेश्वर के साथ कनेक्ट करती है। हालेलुया। तो आज आपको परमेश्वर की वो सामर्थ, परमेश्वर के अभिषेक को मांगना है। हालेलुया। क्योंकि बाइबल में ऐसा लिखा है कि भजन संहिता बत्तीस उसकी छह और सात में लिखा है कि इस कारण हर एक भक्त उसे ऐसे समय में प्रार्थना करे जबकि तू मिल सकता है। निश्चय जब जल की बाढ़ आए, बड़ी बाढ़ आए, तो भी उस भक्त के पास ना पहुंचेगी। आज वो समय है परमेश्वर के उस समय, वो आज समय परमेश्वर के अभिषेक में भरने का, आज समय परमेश्वर की वो, वो ग्रेस में बढ़ने का। जब कोई भी परिस्थिति क्यों ना हो, कोई भी चीज ऐसी क्यों ना हो, अगर परमेश्वर आपके दाईं ओर खड़ा है तो कोई आपके पास पहुँच भी नहीं सकती कोई, क्योंकि बाइबल उसका वचन हमें ब-, बताता है कि निश्चय जब जल की बड़ी बाढ़ आए तो भी उस भक्त के पास ना पहुंचेगी। क्योंकि आज जब हम देखते हैं कि जब कोरोना था, जब वो वायरस चला, कितने लोग मरे, पर आज आप जीवित है परमेश्वर की हुजूरी में है और परमेश्वर की प्रेजेंस में है और उसको, उसको आप धन्यवाद दे रहे हैं। आज जीवित हैं। क्या वो बाढ़ आपके पास आई? नहीं आई। वो दुख की बाढ़ आपके पास आई? नहीं आई, क्योंकि वो आप परमेश्वर के वो धन्य लोग हैं जो परमेश्वर के वचन को सुनते और मानते, उस पर चलते हैं। क्योंकि ये समय है कि जब आप उसे खोज सकते हो और वो मिल सकता है। एक समय ऐसा होगा कि जब आप खोजेंगे वो नहीं आएगा, क्योंकि जब उस वो बोलेगा कि जब तुझ पुकारने का समय था तब तूने पुकारा नहीं, पर आज समय बीत चुका है। हालेलुया। आज समय बीत चुका है। और परमेश्वर की वो प्रेजेंस जो परमेश्वर आप परमेश्वर बनाना चाहता है, वो कहता है कि मेरी, मेरे जो अभिषेक में है आप बढ़े, मेरे वो जो परमेश्वर ने आज हमें वो समय दिया है कि परमेश्वर में हम बढ़ सकते हैं, तो आज हम उसमें बढ़े। ये समय परमेश्वर ने दिया है, ना मांगते हुए धन और दौलत को, ना मांगते हुए उस चीजों को जो शारीरिक चीजें हैं, जो संसार की चीजें हैं, ये खत्म हो जाएँगी, पर अभिषेक नहीं खत्म होगा, वो सामर्थ नहीं खत्म होगी।
ये चीजें नहीं खत्म होंगी। आज आप परमेश्वर से परमेश्वर के अभिषेक को मांगिए, उसकी सामर्थ को मांगिए, उसकी वो अनॉइंटिंग को मांगिए। क्योंकि जब हम देखते हैं कि मूसा की जब औलाद नहीं थी, वो फिर भी परमेश्वर के साथ विश्वास के द्वारा चलता गया, चलता गया, चलता गया। चाहे उसकी लाइफ में परीक्षा भी आई, फिर भी वो चलता गया, चलता गया, चलता गया। वो विश्वास था, वो परमेश्वर भी उससे प्यार करता था। अब्राहम की औलाद ना होते हुए भी वो परमेश्वर से प्रेम करता था, पर परमेश्वर ने उस प्रेम की खातिर उसे औलाद दी। मूसा, मूसा को परमेश्वर ने चुना इजरायलियों को मिस्र में से छुड़ाने के लिए, पर वो एक विश्वास था, उससे प्रेम था। आप जानते हैं कि जब मूसा को चुना गया और जब मूसा को चुना गया और जो सीनै पर्वत पर जब प्रार्थना करता था और बोलता था, लोग नीचे पाप करते थे, लोगों ने बछड़ा बना लिया, सोने का बछड़ा बना लिया और उसके इर्द गिर्द नाचने लगे, घूमने लगे और उसकी परस्तिश करने लगे, जबकि वो कुछ भी नहीं कर सकता था। और जब परमेश्वर ने देखा कि ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग, परमेश्वर जानता था, पर मूसा अपने परमेश्वर की आराधना में व्यस्त था और परमेश्वर देखता था कि वो बोलता था, मूसा मूसा ऐसी आराधना मत कर, ये मुझे उनके पाप से, तेरी आराधना जब तू आराधना करता है तब मैं उनकी ओर नहीं ध्यान दे पाता, पर तू इतनी अच्छी आराधना करता है तो तेरा मन, मेरा जो मन है तेरी आराधना में लग जाता है कि मैं तुझे देखता रहूं, तेरे मुख को देखता रहूं, तेरी आवाज को सुनता रहूं, तेरी आराधना को सुनता रहूं। मत कर ऐसी आराधना। वो परमेश्वर, वो यहोवा उसको ऐसा बोलता होगा। पर आज हम वो आराधना नहीं करते तो परमेश्वर बोलेगा क्या हमसे? जब वो सीनै पर्वत पर चालीस दिन चालीस रात उसने प्रार्थना की, उसके, उसके जो मुख पे वो परमेश्वर की किरणें चमकती थी। पर आज हमें वो परमेश्वर की किरणें नहीं चाहिए, पर आज हमें क्या चाहिए? परमेश्वर का वो, वो हमें वो संसारिक धन, संसारिक दौलत चाहिए। पर आज मैं उस इंसान से बात करना चाहती हूँ जो परमेश्वर के अभिषेक को लेना चाहता है, जो परमेश्वर की सामर्थ को लेना चाहता है, जो परमेश्वर में बढ़ना चाहता है। आज समय है परमेश्वर में बढ़ने का, उसके अभिषेक में बढ़ने का, उसकी सामर्थ में बढ़ने का। हालेलुया। क्योंकि परमेश्वर की सामर्थ, परमेश्वर का अभिषेक आपके हर एक जुए को आज तोड़ देगा। हम भी बार बार हम परमेश्वर से वो चीजें मांगते हैं, पर आज आप मांग के देख लीजिए, आपका घराना, आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। क्योंकि परमेश्वर एक सेकंड में बदलने की सामर्थ रखता है, पलक झपक झपकते ही आपकी लाइफ को चेंज करने की सामर्थ रखता है। पर अब हमें मांगना है, मांगना है, क्योंकि बाइबल ऐसा कहती, मांग मैं तुझे दूँगा।
हालेलुया। तो आज मांगते हैं परमेश्वर से परमेश्वर की सामर्थ को, क्योंकि बाइबल ऐसा बताती है मत डरें, क्योंकि शैतान आपके मन में, आपकी सोचों में नेगेटिव थॉट्स लेके आएगा कि तेरा परमेश्वर कुछ नहीं कर सकता, तेरा परमेश्वर ऐसा है, तेरा परमेश्वर वैसा है। लोगों के द्वारा आपकी नेगेटिव सोचें, सोचो, आप सोचे आपके द्वारा एंटर करेंगी, लोगों के, उनके द्वारा आपकी लाइफ में वो सोचे एंटर करेंगी। और वो शैतान है, वो चीज को परखना आपने है। उस चीज को परखना किसने, उस चीज को आपने परखना है। ये कौन बोल रहा है, ये मेरी लाइफ में कौन बोल रहा है। हालेलुया। क्योंकि टॉपिक यही है कि आने वाले समय में शैतान सबसे ज्यादा क्या चुराने वाला, वो, वो जो हजूरी है, जो सामर्थ है, वो चुराएगा। और इस पर आपने ध्यान देना है कि वो चुरा ना पाए। कोई बोलता है कि तुम्हारा परमेश्वर ऐसा है, तो आप झट से बोल दीजिए कोई बात नहीं, मेरा परमेश्वर दे या नहीं दे, वो जिंदगी जीवित परमेश्वर है, वो मुझे सब कुछ देने की ताकत रखता है। आज नहीं तो कल वो देगा ही देगा, क्योंकि उसकी आँखें मेरी है, वो मुझे कभी ना छोड़ेगा, कभी ना त्यागेगा। क्योंकि बोली इस वचन को, दूध पिलाती माँ तो छोड़ सकती, बाइबल वो मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। तो मैं सच मानती हूँ, मैं विश्वास करती हूँ कि मैं अपने परमेश्वर से, अपने यीशु से प्रेम करती हूँ, वो मुझे कभी भी नहीं छोड़ेगा और कभी भी नहीं त्यागेगा। बोलिए, कोई भी आपके, आपकी सोच, कोई भी बोलता है कि आपके दिमाग में नेगेटिव सोचें डालने की कोशिश करता है कि तेरा परमेश्वर ऐसा है, तेरा परमेश्वर ऐसा है, तो बोलिए कि मेरा जीवित परमेश्वर है, वो मुझे चंगा करे ना पर चंगा करे या ना करे, वो मेरा जीवित परमेश्वर है, जिसने मेरे लिए कोड़े खाए, जिसने मेरे लिए अपनी जान दी, जिसने मेरे लिए अपना खून बहा दिया। मैं उससे प्रेम करता हूँ। मैं तो उसे कुछ भी नहीं दे सकता, पर उसने जान देकर अपने लहू को बहाकर मुझे मोल ले लिया, मुझे और क्या चाहिए। उसने मेरे लिए स्वर्ग का द्वार खोल दिया, वो मुझे दे या ना दे, वो मेरा जीवित परमेश्वर है और हमेशा रहेगा, यीशु मसीह के नाम से। हालेलुया। तो आज परमेश्वर के, परमेश्वर से कुछ भी ना मत मांगिए। आज ये समय है परमेश्वर के अभिषेक को लेने का, परमेश्वर की सामर्थ को लेने का। आज आप कुछ भी नहीं मांगेंगे, आज चंगियाई को नहीं मांगेंगे, आज घर धन दौलत कुछ नहीं मांगेंगे। आज सिर्फ जितने लोग मुझे सुन रहे हैं, आज सिर्फ आप परमेश्वर के अभिषेक को मांगेंगे। हालेलुया। आज सिर्फ आप परमेश्वर को मांगे, परमेश्वर को, परमेश्वर से, परमेश्वर की हजूरी को मांगेंगे कि बोलिए कि परमेश्वर चाहे कुछ भी क्यों ना हो, मेरे हर एक, बोलिए कि परमेश्वर मैं अपने हर एक पाप से अंगीकार करता हूँ कि मैंने ये पाप किए, मैं पश्चाताप करता हूँ, पर अपनी हजूरी मुझसे अलग मत कर। मैं मेरे परमेश्वर, क्योंकि मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, मैं तेरे बिना कुछ नहीं हूँ। क्योंकि बाइबल ऐसा कहती है, क्योंकि बाइबल ऐसा कहती है, अभिषेक के कारण आपका हर जुआ तोड़ दिया जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको ये नहीं मांगना कि मुझे चंगा कर, परमेश्वर के अभिषेक को मांग लीजिए। जब उसका अभिषेक आएगा, आपके हर एक जुए तोड़ दे, तोड़ दिए जाएँगे यीशु मसीह के नाम से। आमीन।
उसके अभिषेक से आपके हर जुए तोड़ दिए जाएँगे। तो मांगिए आज, एक हाथ को उठा लीजिए और मांगना शुरू कीजिए कि यीशु मसीह मुझे अपने अभिषेक से भर, यीशु मुझे अपने सामर्थ से भर, यीशु मुझे आज कुछ भी नहीं चाहिए, क्योंकि परमेश्वर मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। परमेश्वर मेरे पापों को याद मत कर, खुदा मत मेरे पापों को याद मत कर, मेरे परमेश्वर मेरे पापों को याद मत कर। अपने धर्मी होने के कारण आज मेरी मेरी सुधि ले मेरे परमेश्वर, आज सुधि ले मेरे परमेश्वर, मेरे खुदाबंद अपने धर्मी होने के कारण मुझ पर दया कर मेरे परमेश्वर, अपने धर्मी होने के कारण आज मुझे याद कर मेरे परमेश्वर, मेरे खुदा आज तेरी निगाहें मेरी ओर हो मेरे परमेश्वर, आज मुझे अपने अभिषेक से भर दे मेरे परमेश्वर, आज मुझे अपनी सामर्थ से भर दे मेरे परमेश्वर, मेरे खुदा मुझे कुछ नहीं चाहिए, आज मुझे कुछ नहीं चाहिए मेरे परमेश्वर, आज मुझे सिर्फ तेरा अभिषेक चाहिए, मुझे तेरी सामर्थ चाहिए, आज मुझे अपने अभिषेक से भर दे मेरे परमेश्वर। बोलिए, जो मेरी आवाज को सुन रहा है, जो इस आवाज के इन्फ्लुएंस के नीचे है, जो इस आवाज के नीचे है, आज परमेश्वर से परमेश्वर की हजूरी को मांग लीजिए, क्योंकि वो आज आपको अपने अभिषेक से भरेगा, आपकी सामर्थ से भरेगा। कोई चंगाई मत मांगिए, कुछ ना मत मांगिए, सिर्फ परमेश्वर से अभिषेक को मांगिए, उस अभिषेक को मांगिए। आज जहाँ कहीं भी बैठे हैं, पवित्र आत्मा आपको टच करे, पवित्र आत्मा आपको सामर्थ से भरे, वो फायर से भरे, वो आग से भरे, वो सामर्थ से भरे और आप बदल जाएँ। आपकी लाइफ चेंज होने पाए यीशु मसीह के नाम से, आपकी लाइफ चेंज होने पाए यीशु मसीह के नाम से। जो चीजें हैं, जो चीजें आपको तंग करती हैं, वो खुदा के सामने रख दीजिए। आज जो कुछ भी आपको तंग करता है, जो आपके मन की सोचें हैं, आज यीशु के सामने रख दीजिए और परमेश्वर से कहिए, खुदाबंद मैं तुझसे प्यार करता हूँ, खुदाबंद मैं तेरे अभिषेक को चाहता हूँ, खुदाबंद मैं तुझसे प्यार करता हूँ, मुझे अपने अभिषेक से भर दे, मुझे अपनी सामर्थ से भर दे पवित्र आत्मा। खुदाबंद मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तेरा अभिषेक चाहिए। पिता परमेश्वर मैं तुझसे मिलना चाहता हूँ, मैं तुझसे बात करना चाहता हूँ मेरे खुदाबंद, मुझे छू पवित्र आत्मा। मांगिए आज परमेश्वर से, पवित्र आत्मा की हजूरी को मांगिए अपने जीवन से। बोलिए पवित्र आत्मा को, बोलिए पवित्र आत्मा को। आज समय है उसके अभिषेक से भरने का, आज समय है उसके अभिषेक से भरने का। जो अभिषेक से भरना चाहता है मांग लीजिए आज यीशु मसीह के अभिषेक को। बोलिए पवित्र आत्मा मुझे छू, पवित्र आत्मा मुझे अपनी सामर्थ से भर, पवित्र आत्मा मुझे अपनी हजूरी से भर, पवित्र आत्मा तेरे बिना मैं कुछ नहीं हूँ, पवित्र आत्मा मैं तेरे बिना कुछ नहीं हूँ, मैं तेरे बिना कुछ भी नहीं हूँ। पवित्र आत्मा मुझे अपनी आग से भर दे, पवित्र आत्मा मुझे अपनी सामर्थ से भर दे पवित्र आत्मा।
खुदाबंद मैं तेरे काबिल बन सकूँ, मुझे अपने काबिल बना पवित्र आत्मा, मुझे अपने काबिल बना पवित्र आत्मा। हे खुदाया मुझे अपने काबिल बना, मुझे अपने काबिल बना, ताकि जब तू आए बादलों में मैं एक अच्छी दुल्हन ठहर सकूँ। मेरे मुख पर तेरी चमक हो, मेरे कुप्पे में वो वचन वो तेल हो जो पिता परमेश्वर मैं तुझसे मिल सकूँ खुदाबंदा, ताकि मैं उन मूर्ख पाँच कुंवारियों की तरह ना रह जाऊँ जब तेरी आवाज को न सुन सकी। पिता आज तू उनको बुलाता है पर वो उन्होंने अपने कानों को बंद किया हुआ है। आज यीशु मसीह के नाम से आपके आत्मिक कान खुल जाएँ, आत्मिक आँखें खुल जाएँ, आपके हृदय यीशु के प्रेम से भर जाएँ, उसके अभिषेक से भर जाएँ। और खुदावंद यीशु के नाम से वो अभिषेक जिसके कारण हर एक जुआ तोड़ दिया जाता है, यीशु के नाम से आपके हर एक जुआ तोड़ दिया जाए, हर एक बंधन तोड़ दिया जाए, ताकि वो बंधन जो रास्ता शैतान ने बंद किया, वो शैतान ने रास्ता खोला हुआ है जो बंद होना चाहिए था बंद हो जाए यीशु नासरी के नाम से। हालेलुया। यीशु मसीह के नाम से उसके अभिषेक से भर जाए, उसकी सामर्थ से भर जाए। हालेलुया। रिया बा शांदा नमा रिया नमा सोल रिया नमा शहर रे रिया नमा सोंदो रिया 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 बा शहर रे से खेरिया ला रा बंदा नमा सोरी बे। थैंक यू फादर। धन्यवाद कीजिए उसका आपके अभिषेक से भरने के लिए परमेश्वर का, क्योंकि मैं विश्वास करती हूँ कि बाइबल ऐसा कहती है कि जैसा विश्वास वैसा ही तेरे साथ हो। आज हमने परमेश्वर से परमेश्वर के अभिषेक को मांगा, उसकी सामर्थ को मांगा। मैं विश्वास करती हूँ कि उसने आपको आपकी सा-, उ-, अपनी सामर्थ से, अपने अभिषेक से भर दिया है। तो परमेश्वर का धन्यवाद कीजिए, उस सामर्थ के लिए धन्यवाद कीजिए। हालेलुया। उस परमेश्वर का, महान परमेश्वर का धन्यवाद करिए, क्योंकि वो समय वो इस धरती पर आया, वो आज आपके लाइफ में प्रेजेंस लेके आया, उसका धन्यवाद कीजिए, क्योंकि वो खुदा बंद आपसे बेहद प्यार करता है। सच बात यही है, आखिरी बात यही है, क्योंकि वो आपसे बेहद प्यार करता है, वो आपको कभी नहीं छोड़ेगा। क्योंकि बाइबल ऐसा कहती है, कोई बात नहीं अगर आप किसी भी पाप से गिरे, क्योंकि बाइबल ऐसा कहती है धर्मी चाहे सात बार भी गिरे तो भी उठ खड़ा होगा, वो खुदा उसे उठाएगा। मैं विश्वास करती हूँ क्योंकि आप किसी भी पाप में पड़े मत रहिए और जाइए और खड़े हो जाइए, यीशु मसीह के सामने से भर जाइए और फिर से एफर्ट लगाइए। खुदा आपको अपने प्रेम से भरेगा और आप, आपके साथ रहेगा। हालेलुया। और धन्यवाद कीजिए इस हुजूरी के लिए, इस वचन के लिए जो परमेश्वर ने पवित्र आत्मा के द्वारा आपकी लाइफ को चेंज किया, मेरी लाइफ को चेंज किया, उसका धन्यवाद कीजिए। आइए वचन के लिए प्रार्थना करते हैं, जो सुना हो परमेश्वर जो हमारे अंदर उसने बोया वो सौ गुना फल लेके आई।
धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह, धन्यवाद मेरे सामर्थ्य, मेरे जिंदा जलाली परमेश्वर खुदावंदा, जो वचन आज आपने दिया, जो हमें अपने अभिषेक अपनी सामर्थ से भरा मेरे पिता परमेश्वर, हमारी जिंदगियों में सौ गुना फल लेके आए पिता परमेश्वर। क्योंकि बाइबल ऐसा बताती मेरे सामर्थ्य, जब जब तेरा कलाम हुआ, जब जब तेरे कलाम को पढ़ा गया मेरे पिता, रोगी पिता परमेश्वर रोग से आजाद हुए, जिन्हें अभिषेक चाहिए था अभिषेक में बढ़े मेरे सामर्थ्य पिता परमेश्वर। जिन जिन लोगों को जो जो चाहिए आपने दिया मेरे सामर्थ्य पिता परमेश्वर, मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। जो जो पिता परमेश्वर लोगों ने प्रेयर रिक्वेस्ट की मेरे सामर्थ्य पिता, आपने हर एक प्रेयर रिक्वेस्ट को आपने पढ़ लिया। मैं पढ़ पाई चाहे ना पढ़े कोई मायने नहीं रखता। मैं विश्वास करती हूँ आपकी निगाहें हर एक ही प्रेयर रिक्वेस्ट पर थी मेरे परमेश्वर, उन लोगों पर थी जो आज इस, इस वीडियो, जो इस लाइव सेशन को देख रहे थे। हर एक को आपने देखा, हर एक की प्रेयर रिक्वेस्ट को पिता परमेश्वर आप कबूल करना, उन्हें अपने सामने अभिषेक से भरना। विश्वास करती हूँ कि आपके अभिषेक के द्वारा हर जुआ तोड़ दिया गया है। मैं विश्वास करती हूँ फिर से हर एक जन को आपके सामर्थ्य जोरावर हाथों में सौंप देती हूँ। विश्वास करती हूँ जो मांगा आपने दिया। यह पिता, यह प्रार्थना आपके प्यारे बेटे यीशु मसीह के सामर्थ्य जिंदा बड़े नाम से और पवित्र आत्मा के सहभागिता के साथ मांग लेती हूँ। आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया। और परमेश्वर का धन्यवाद कीजिए जिसने हमें वो मौका दिया कि हम परमेश्वर के साथ परमेश्वर की स्तुति में रह सकें और परमेश्वर के वचन को पढ़ सकें। क्योंकि आज आपने ही नहीं सीखा, आज मैंने भी बहुत कुछ सीखा और परमेश्वर से परमेश्वर की सामर्थ को पाया और विश्वास करती हूँ कि आपने भी पाया होगा। हालेलुया। और परमेश्वर का धन्यवाद करते रहिए क्योंकि ये समय है परमेश्वर का धन्यवाद करें, क्योंकि बाइबल ऐसा बताती है कि परमेश्वर को कुछ नहीं चाहिए, परमेश्वर को सिर्फ धन्यवाद की भेंट चढ़ाइए। हर वक्त चलते फिरते आप सिर्फ परमेश्वर का धन्यवाद करिए और परमेश्वर को वही पसंद है। हालेलुया। और सबसे बड़ी बात, मेरी फैमिली के लिए, मेरे पेरेंट्स के लिए और मेरे लिए भी प्रार्थना करना कि परमेश्वर मुझे अपने में और बढ़ाए, मुझे अपनी सामर्थ अपने अभिषेक से भरे और खुदा अपने कामों के लिए बहुतायत से इस्तेमाल करे। मेरे पेरेंट्स को भी अपने, अपने कामों के लिए बहुतायत से इस्तेमाल करे और हम तीनों को योद्धा के नाए खड़ा करे। हालेलुया। और परमेश्वर से प्रार्थना कीजिए कि मेरे जो पेरेंट्स हैं और मैं, परमेश्वर जो जैसे मूसा खड़ा हुआ था मिस्र में से इज़राइलियों को लाने के लिए, वैसे ही मैं और मेरे पेरेंट्स उन लोगों को बचाएँ जहां हमें परमेश्वर लेके जाना चाहता है, वहां हम जा सकें। हालेलुया। आप प्रार्थना करते रहिए, प्रार्थना में याद रखिए। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ कि आपने इस प्रार्थना को, जो इस परमेश्वर के वचन को सुना, आपने टाइम निकाला परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए, क्योंकि परमेश्वर का वचन बोलता है कि धन्य वे वो लोग जो परमेश्वर के वचन को सुनते हैं, और आप धन्य हैं और आप परमेश्वर की प्रजा हैं। तो कभी भी दुखी मत होना, कभी भी निराश मत होना, कोई भी सिचुएशन क्यों कोई भी ऐसी सिचुएशन क्यों ना हो, अगर आप फ्रस्ट्रेटेड क्यों ना होते हो, परमेश्वर आपके साथ है। कोई पास्टर आपके साथ नहीं रह सकता, कोई बहन भाई आपके साथ नहीं रह सकता। मैं परमेश्वर का कलाम सुना के चली जाऊंगी, पर सबसे ज़्यादा मेन बात यह है कि परमेश्वर आपको कभी नहीं छोड़ेगा और कभी नहीं त्यागेगा। हालेलुया। मैं आप सबका फिर से धन्यवाद करती हूँ। फिर से मेरे, मुझे और मेरे पेरेंट्स को अपनी दुआ में याद रखना। सबको जय मसीह की।